हेलो फ्रेंट्स मेरे स्पामिस्ट्री एंड एस्ट्रोलोजी वीडियो चैनल पर आपका स्वागत है तो आज हम अनालसिस करेंगे इस हैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं तो आज यूजल शुरू करूंगा फिंगर्स के से उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सैटिंग को और माउंट्स को और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइन्स को इस तरह से पूरे हैंड का जो अनालसिस हैं हम कंप्लीट करेंगे तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं सासा ड्रॉ करता जाओंग आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत न हो तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फिंगर्स की जो लैंट है काफी अच्छी है काफी स्ट्रेट फिंगर्स नजर आ रही है आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूंगा फिंगर्स जो है काफी स्ट्रेट है और बिल्कुल सीधी होने के साथ साथ यहाँ पर अपॉलो फिंगर्स की जो लैंट है वह काफी अच्छी है ब्रस्पती फिंगर्स जानी जुपिटर फिंगर्स से ज्यादा है तो काफी अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटी जनकी जो Jupiter finger है यह है थोड़ी सी short नजर आ रही है जिसकी वजह से थोड़ी सी leadership qualities में कमी रह सकती है otherwise fingers मुझे काफी strong नजर आ रही है सीधी lines यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह की सीधी lines जो इनकी nature को friendly बनाती है काफी friendly nature की रहने वाली है और अगर हम mercury finger की बात करें तो mercury finger थोड़ी सी short हो रही है यहाँ पर size में थोड़ी short होने के साथ साथ जो mercury mount है वो भी थोड़ा सा low set हो रहा है इसकी वजह से थोड़ी सी communication skills में दिक्कत रह सकती है otherwise थोड़ी सी shyness रह सकती है normally fingers यहाँ पर काफी strong हैं काफी thick हैं काफी अच्छी energy और stamina इनके अंदर रहने वाला है आगे check करते हैं यहाँ पर इनकी fingers की setting को and mounts को तो एक line यहाँ पर draw करना चाहूँगा ताकि हम check कर सकें इनकी fingers की setting किस तरह से है तो यहाँ पर आपको दिखाना चाहूँगा अगर एक line हम draw करते हैं तो कुछ इस तरह की line जो है बनकर सामने आएगी जिसमें आप देख सकते हैं जो mount of mercury है थोड़ा सा low set हो रहा है बाकी के सारे mounts काफी अच्छी position में नजर आ रहे हैं जो इनका ब्रस्पती mount है यह भी थोड़ा सा low set हो रहा है तो चेक करते हैं क्या benefits मिलते हैं और क्या-क्या नुकसान होता है low set होने से तो यहाँ पर mercury low set होने की वज़े से थोड़ी सी shyness रहती है थोड़ा सा public phobia रहता है अगर किसी मंच पर जाकर इन्हें कुछ बोलना पड़े तो उसमें थोड़ी सी इनको दिक्कत होगी क्योंकि mercury यहाँ पर खुलकर इनको बोलने नहीं देगा थोड़ी सी shyness की वज़े से दिक्कत रह सकती है और अगर देखा जाए तो सूरिया यानि Apollo Mount and Saturn Mount दोनों काफी अच्छी position में है और जो Jupiter Mount है यह थोड़ा सा low set हो रहा है लेकिन काफी prominent नज़र आ रहा है मुझे तो देखते हैं यहाँ पर और क्या क्या चीज़ें नज़र आती हैं इनके Mounts के ओपर तो सबसे पहले Mercury Mount की बात करते हैं आप देख सकते हैं काफी सारी खड़ी रिखाएं यहाँ पर आपको clearly नज़र आएंगी जो show करती हैं यहाँ पर काफी अच्छी business expertise को the person will be expert in business यहाँ पर ऐसी lines होने की वज़े से business acumen काफी अच्छा रहता है और जो थोड़ी सी shyness के सासाथ यहाँ पर काफी sharp mind भी रहेगा और यह business में काफी अच्छा perform भी कर पाएंगे आगे चेक कर रहे हैं सूरे यानि Apollo Mount Apollo Mount आप देख सकते हैं यहाँ पर थोड़ा तक close up लेकर दिखाना चाहूंगा Apollo Mount के ओपर मुझे यहाँ पर triangle बनता हो अच्छा माना जाता है इस तरह का triangle एक बहुत शुबचिन है यहाँ पर very good sign और इस तरह का sign होने की वज़े से व्यक् triangle benefit देता है काफी name and fame मिलता है लेकिन यहाँ पर अगर देखा जाए तो थोड़ा सा mount जो है मुझे weak नजर आ रहा है आपको देख सकते हैं थोड़ा सा mount जो दबा हुआ है center से अंदर की तरफ तो overall यहाँ पर इस triangle की वज़े से इनको benefit तो होगा लेकिन eyesight जैसी problem रह सकती है थो देखते हैं जो saturn mount है इसी तरह से हलका सा दबा हुआ लेकिन जो श्यानी की line है काफी strong है काफी उपर तक यहाँ पर line मुझे पहुंचती नजर आ रही है कुछ इस तरह से saturn line यहाँ पे चलती हुई जिसको fate line भी कहते हैं very good sign थोड़ी सी overlapping है लेकिन इस तरह की line का होना like में कुछ up downs तो देता है लेकिन पैसे की कमी व्यक्ति को नहीं रहती किसी ना किसी तरह से जो income है वो generate होती रहती है तो यहाँ पर यह एक अच्छा चिन है इनके लिए आगे देखते हैं यहाँ पर जो इनका ब्रस्पती माउंट है काफी strong line ब्रस्पती माउंट के उपर मैं दे होकर ऊपर की तरफ ब्रस्पती की तरफ चलती है इसको progress line व्यक्ति की life में काफी progress रहती है और यह progress जो होती है throughout the life चलती रहती है तो यहाँ पर इनकी life में भी काफी progress रहने वाली है साथी साथ क्रॉस का बनना बरस्पती माउंट के ओपर किसी भी तरह से क्रॉस का बनना एक बहुत अच्छा चिन है यहाँ पर क्रॉस जो बन रहा है इनको काफी बैनेफिट्स देगा रिलीजियसनेस देगा और काफी लकी एक तरह से यह रहने वाले हैं आगे देखते हैं इन माउंट्स के बाद लाइन्स को तो लाइन्स इनके बारे में क्या क्या इंडिकेशन देती हैं इस चीज़ को चैक करते हैं तो यहाँ पर अब देख सकते हैं इनकी हाट की लाइन जो मुझे नजर आ रही है बिलकुल सीधी चलती हुई और यहाँ पर जो इस लाइन की शुरुआ हात है कमेंस्मेंट है वह मुझे सैटरन एरिया से होती हुई नजर आ रही है यानि कि शनी एरिया से शनी एरिया से लाइन शुरू होने के कारण व्यक्ति थोड़े से मटिरियलिस्टिक अप्रोच के होती है जिनकी ऐसी लाइन होती है थोड़े सी मटिरियलिस्टिक अप्रोच लाइफ में रह सकती है उसके इलावा यहाँ पर इस line का यहाँ से शुरू होना व्यक्ति को काफी ज्यादा practical person भी बनाता है काफी practicality रहेगी और जो line है काफी सीधी है कुछ ऐसी नीचे की तरफ चलने वाली जो lines है यह है थोड़ी से emotional setbacks दिलवा सकती है अदर्वाइज यहाँ पर हाट की line का बिलकुल सीधा होना व्यक्ति ज्यादा emotional नहीं होता ज्यादा तरफ practical approach रहती है life के प्रती तो यहाँ पर हमने हाट line को चेक किया मुझे कोई भी major problem हाट line में नदर नहीं आ रही तो हाट की line थोड़ी सी double हो रही है जो कुछ छोटे मोटे blood pressure जैसे issue इनको later age में दे सकती है अदर्वाइज कोई भी major problem यहाँ हाट line में दिखाई नहीं दे रही आगे देख सकते हैं इनकी mind की line को काफी strong mind की line है इनकी यहाँ जो line जिसको मैं draw कर रहा हूँ इसको mind की line कहते हैं और इसकी commencement जो है बरसपती area से होती हुए नजर आ रहे है जपिटर माउंट से commencement है इस line की जो show करती है काफी ambitious nature को तो काफी ambitious यह रहेंगे और उसी ambitious nature की वज़ए से like में progress भी होगी और जो एक strong mars line काट रही है इस line को वह है थोड़ा सा negative है आप देख सकते हैं यह है जो line मंगल area से चल कर उपर की तरह बढ़ती हुई life line और mind की line दोनों line को काट कर चल रही है जो show कर रही है 20 plus की age में कोई यहाँ पर problem रही होगी इनको life में problem even some physical problem और यहाँ कोई mental stress क्योंकि दोनों lines को यह काट कर चल रही है 20 plus की age में थोड़ी सी दिक्कत इसकी वज़े से इनको सहन करनी पड़ी होगी otherwise यहाँ पर कुछ हलकी stress की lines है जैसे कुछ इस तरह की stress की lines है लेकिन यहाँ पर जो first line है यह सबसे ज्यादा strong है overall mind की line काफी strong है तो mind काफी sharp रहेगा business में भी यह काफी अच्छा perform कर पाएंगे money triangle यहाँ पर बनता हो दिखाई दे रहा है आप देख सकते है money triangle इसको कहा जाता है कुछ इस तरह का triangle जो mind की line, fate line और mercury line इन तिनों lineों से मिलकर बनता है इसको money triangle का नाम देते हैं तो money triangle होने की वज़े से light में पैसा खूब रहता है तो पैसे की यहाँ पर किसी तरह की कोई कमी मुझे इनकी light में नजर नहीं आ रही तो काफी अच्छा चिन है यह आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनकी line of fate को fate line इनके बारे में क्या के इंडिकेट करती है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं fate line moon area से commence होती हुई और आगे चलकर 35 के आसपास की age में जाकर यहाँ पर थोड़ी सी changes profession में कुछ अलग से एक line चल रही है जो show करती है 30s की age में एक साथ दो professions two professions at one time यहाँ कर सकते हैं और 36 के आसपास की age में चलकर एक पराना profession को यहाँ छोड़ सकते हैं तो यहाँ पर जो पहली fate की line है खतम होती हुई 36 के आसपास की age में दबारा से दूसरी line आगे इक तरह बढ़ती हुई और जो 58 की age तक पहुँच रही है यहाँ पर तो यहाँ पर 58 यानि retirement age तक यह line काफी अच्छी income इनको देती हुई दिखाई दे रही है उसके बाद भी आगे line चल रही है तो काफी progress रहेगी लाइट में moon area के ओपर काफी सारी lines जो इनको काफी travel करवाएंगी और उसके साथ साथ चेक करते हैं इनकी life line को तो आप देख सकते हैं life line काफी अच्छी नजर आ रही है यहां तक पहुँचती हुई life की line और कुछ कुछ इस तरह है की और यहां पर शुरू में 20s की age में कुछ problem और कुछ ऐसी ही problems छोटी problems यहां पर आगे भी देख सकते हैं यह problem जो रहेंगी लगबग यह 30 के आसपास की age में next problem दिखाई दे रही है मुझे stress line और उसके बाद 36 के आसपास की age में एक और stress line यह कुछ stress इनको मिल सकता है overall जो age रहने वाली है वह मुझे यहां पर 80 plus की दिखाई दे रही है काफी लंबी age को यह enjoy कर पाएंगे और यहां पर एक line जो आप देख सकते हैं जिसको via lascivia भी कहा जाता है थोड़ी सी बनती हुई तो किसी परकार की addiction हो सकती है चाहे वो alcohol की हो या किसी भी और चीज़ की addiction होने के chances भी यहां इनकी via lascivia line की वज़े से दिखाई दे रही है तो यह कुछ analysis थे इनके hand के बारे में और मेरी कोशिश रहती है कि सारे सवालों के जवाब एक ही वीडियो के तुर दे पाऊं लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन रह जाता है तो इनसे request है कि मुझे WhatsApp पे message करें अगर इनका कोई सवाल रह गया हो ताकि दोबारा से इनके हाथ को चेक करके इनके सवालों के जो आप timely मैंधर पे ने दे सकूँ तो अमीद करता हूं कि आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा होगा अगर यह वीडियो अच्छा लगा तो से लाइक करें शेयर करें और साथी साथ मेरा चैनल भी सबस्क्राइब करें मेरा वीडियो करने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद